कि आप चुनाव लड़े थे, हारे, इक्यावन सौ वोट मिला, इस पर क्या कहना चाहेंगे?
चुनाव लड़े हम, माशाअल्लाह पूरी ताकत से लड़े, लेकिन चुनाव हम हारे नहीं। हम या तो जीतते हैं या तो सीखते हैं।
हारने का कारण क्या रहा है?
हारने का कारण यही रहा है कि सब मुसलमान तो जो है दो दिन पहले तक हमारा चुनाव बिल्कुल ठीक ठाक था, हमें ये लग रहा था कि पचास से पचपन हज़ार वोट हमको कम से कम मिलेगा, लेकिन बाद में ये हो गया एक दिन चौबीस घंटे पहले ये हमारे लोगों ने, मुझे दूसरों से गिला नहीं, मुझे अपने लोगों से है कि जो कौम के रहनुमा बनते थे उन लोगों ने साथ नहीं दिया और वही बिक गए चंद पैसों में। नहीं, संगठन जिस तरह से काम करना चाहिए था उस तरह से नहीं कर रहा था, ये तो सही है, संगठन में कमियां थीं हैं। और हमारा सबसे, मैं अपने सूबाई सदर को भी कहना चाहूँगा कि सबसे पहले तो हम ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की पार्टी की क़यादत कर रहे हैं, तो पहले हमें आपस में इत्तेहाद पैदा हो, सब लोग जुट के किसी चीज़ को चाहेंगे तो होगा। अगर इस तरह से ग्रुपबाजी चलती रहेगी तो आने वाला दिन और भी बुरा होगा मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के लिए, ये सच्चाई है।
कोई ऐसी बात हो जो आप सदर साहब को बताना चाहते हो और ना पहुंचती हो?
नहीं, ये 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 सही है कि वो बात नहीं पहुंच पाती है, और चूंकि डायरेक्ट कांटेक्ट में हम लोगों के रहते नहीं हैं, इसलिए जो है वो बात बीच में ही दब जाती है, ऊपर तक नहीं पहुंचती। और ऊपर तक पहुंचना चाहिए, ऊपर तक नहीं पहुंचेगी तो उसका नुकसान होगा, क्योंकि संगठन की जहां तक बात है या प्रत्याशी की बात है, जैसे हम लोग ही चुनाव लड़े और उसके बाद गए मीटिंग में, असद साहब ने कह दिया उतना हो गई, लेकिन मेरा अपना मानना था कि जितने प्रत्याशी हैं सब लोग अपनी पूरी ताकत लगाए, दमदारी से लड़े, उसके बाद सारे प्रत्याशियों की एक मीटिंग बुलानी चाहिए थी, अलग से उनकी हौसला अफजाई करनी चाहिए थी और ये कहना चाहिए था कि नहीं हौसला मत हारो, जो असद साहब कह रहे हैं उसको मीटिंग में कहना चाहिए था और हमारा भी दर्द सुनना चाहिए था। एक एक प्रत्याशी से वो पूछते कि कहाँ कमी रह गई, क्या चीज़ होनी चाहिए थी, और उसको हम आगे सुधारते। तब ऐसा कुछ नहीं हुआ हमारे साथ, क्या किसी के साथ नहीं हुआ।
ऐसा कुछ नहीं हुआ।
मेरी अपनी पर्सनल राय यही है कि ऐसा होना चाहिए था और करीब करीब सारे प्रत्याशियों का ये हुआ, और उसका ना होने की वजह यह है कि देखिए फिर दूसरी जगह लोग बैक होने लगे।
अच्छा, खुले मंच से आप क्या कहना चाहेंगे? अगर आपके अंदर कुछ दर्द है और सुनाना चाहें तो क्या सुनाएंगे, क्योंकि लोग देखते हैं।
नहीं, मैं तो कह रहा हूं ना कि आप लोगों के थ्रू जो है ये चीज़ है असद साहब तक पहुंचनी चाहिए कि भाई हम लोगों का भी तो दर्द सुना जाए। हमने मजलिस के लिए जो है चुनाव लड़ा, मजलिस को बढ़ाया, हर चीज़ मजलिस के लिए किया, दो साल से मेहनत करते रहे और उसके बाद चुनाव लड़े, हम हार गए घर, कोई खैरियत पूछने के लिए तैयार नहीं है। अब बैठे हुए हैं घर में, रमज़ान में इबादत कर रहे हैं, कुरान पाक तिलावत कर रहे हैं बस। अब उसके बाद पहले तक कोई किसी ने पूछा नहीं, खाली ये कह दिया जाए। वहाँ भी गए हम मीटिंग में, असद साहब ने कहा, उसके बाद हम अपना दर्द कहाँ बयां कर पाए। और बड़े शर्म की बात है कि पचासी परसेंट मुसलमानों ने अखिलेश यादव को जिताने के लिए वोट दे दिया और जिता नहीं पाए। ये जब तक किसी दूसरे को जिताने और हराने के लिए करते रहेंगे।
यानी आप ये आरोप लगा रहे हैं कि आपके ही कुछ लोग हैं जो बीजेपी और समाजवादी से मिल गए थे।
बिल्कुल बिल्कुल मिल गए थे, जो जिनको कहा जाता है, हमारे सदर साहब भी जिनको दरी बिछाने वाले कहते हैं, वो लोग अभी भी जो है उन्हीं को अपना रहनुमा मान रहे हैं और ये आने वाला वक्त इनके लिए बहुत बुरा होगा।
आप इस तरीके से ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पे आरोप लगा रहे हैं, निकाल दिए गए तो क्या करेंगे?
कोई बात नहीं है, निकाल दिए गए तो क्या है, उस इल्ज़ाम थोड़ी लगा रहे हैं, मैं तो सच्चाई बयान कर रहा हूँ और सच्चाई अगर किसी को खरती है तो कोई उसमें दिक्कत नहीं है।
लोकसभा चुनाव आप लड़ने के लिए तैयार है क्या?
देखेंगे, कोशिश, अब वो तो हालात बताएगा कि क्या है, कैसे बनता है।
नगर पालिका के चुनाव किस तरीके से?
नगर पालिका के चुनाव दमदारी से लड़ेंगे, पार्टी जिसको भी अथराइज करेगी उसके साथ पूरी मेहनत से लगेंगे और जिले में संगठन को और मजबूत करने के लिए उस पर काम किया जाएगा।
नमस्कार, आदाब, मैं मोहम्मद ज़ैफ और आप देख रहे हैं 24 तक न्यूज़। उत्तर प्रदेश में चुनाव के रिजल्ट आने के बाद कुछ दिन पार्टियां खामोश रहीं, लेकिन आने वाला नगर निगम का चुनाव है, उस पर लोग तैयारी करने लगे हैं। हमारे साथ इस वक्त चुनावी चर्चे को लेकर बात करने के लिए जो मौजूद हैं सुल्तानपुर से mirza akram baig साहब हैं। आप सदर सीट से उम्मीदवार थे मजलिस के सिंबल से। तो सबसे पहले तो हम यही पूछना चाहेंगे कि आप चुनाव लड़े थे, हारे, इक्यावन सौ वोट मिला, इस पर क्या कहना चाहेंगे?
चुनाव लड़े हम माशाअल्लाह पूरी ताकत से लड़े, लेकिन चुनाव हम हारे नहीं। हम या तो जीतते हैं या तो सीखते हैं। इंशाअल्लाह हारने का तो कोई सवाल ही नहीं है और ये तो चुनाव है, आता जाता रहता है। और सुल्तानपुर क्या पूरे यूपी का यही माहौल रहा कि आ, हमारे लोग जो है मुस्लिम वोटर इस बार जो है अखिलेश यादव को मुख्यमंत्री बनाने के लिए लगा था, वो जो है चुनाव को ही सब कुछ समझ गया। इस विधानसभा की मैं बात करूं तो यही है कि जो है उस पर वो ये नहीं समझ पाया कि जो है हम वोट अगर करेंगे तो जीत हार का फैसला हम खुद करेंगे, ये अगर अल्लाह को मंजूर होता है तभी जीत हार होती है। और हमारे ऊपर जो लोग कह रहे हैं कि हमने समाजवादी पार्टी को हरा दिया, तो अगर वो मानते हैं तो ठीक है। राष्ट्रीय पार्टी भी चुनाव लड़ी थी यहाँ, अट्ठाईस वोट पाई है, उनको कोई नहीं कह रहा है, लेकिन चलिए ठीक है, अब हमारा कारवां रुकना नहीं है मजलिस का, इंशाल्लाह आगे बढ़ता रहेगा। आगे कारपोरेशन का चुनाव होना है, हम उसकी तैयारी में लगे हुए हैं।
अच्छा, चलिए मान लिया कि आप हारे हैं, हौसला अभी भी आपका उसी तरीके से है, लेकिन विपक्ष की भूमिका आप निभाएंगे कि नहीं निभाएंगे? अगर आपको इक्यावन सौ वोट मिला है तो सुल्तानपुर की जन सड़कें जो है सुनसान तो नहीं रहेंगी?
नहीं नहीं, सुनसान क्यों रहेंगी? अब अभी रमज़ान चल रहा है, रमज़ान की वजह से सब लोग थोड़ा सा हैं इबादत में लगे हुए हैं। इंशाअल्लाह रमज़ान निकलने दीजिए, उसके बाद देखिए फिर हमारा नए जोश के साथ हम पूरी तैयारी में लगेंगे। ये नगर पालिका का चुनाव और उसके साथ साथ चौबीस की भी तैयारी में हम लगेंगे।
सबसे पहले मुद्दा क्या होगा, क्योंकि अब नगर पालिका का चुनाव है, फिर लोकसभा का चुनाव है, लेकिन रमजान आप इंतजार कर रहे हैं, लेकिन रमजान के बाद सबसे पहले मुद्दा क्या होगा आपका?
मुद्दा हमारा वही है कि मुस्लिम एम्पावरमेंट पे हम पहले भी काम कर रहे हैं, जो हमारी कमियां रह गई थी हम उसको पूरा करेंगे। अभी संगठन में हमें और भी ग्राउंड लेवल पर काम करने की ज़रूरत है, बूथ कमेटियों को और मजबूत करना है हमारे, और शहर की जो है नगर कमेटी को मजबूत करना है, चूँकि अब मेन फोकस हमारा नगर पालिका पे रहेगा, तो इंशाअल्लाह ताला जो है हम नगर कमेटी को मजबूत करेंगे और दमदारी से चुनाव लड़ेंगे।
अच्छा, बहुत सारे लोग आरोप भी लगाते हैं, लेकिन कुछ सवाल भी पूछना चाहते हैं। आपसे नहीं मुलाकात होती होगी इसलिए नहीं पूछ पाते हैं, हमारे ज़रिए आपसे पूछना चाहते हैं कि हारने का कारण क्या रहा है?
हारने का कारण यही रहा है कि सब मुसलमान तो जो है दो दिन पहले तक हमारा चुनाव बिल्कुल ठीक ठाक था, हमें ये लग रहा था कि पचास से पचपन हज़ार वोट हमको कम से कम मिलेगा, लेकिन बाद में ये हो गया एक दिन चौबीस घंटे पहले ये हमारे लोगों ने, मुझे दूसरों से गिला नहीं, मुझे अपने लोगों से है कि जो कौम के रहनुमा बनते थे उन लोगों ने साथ नहीं दिया और वही बिक गए चंद पैसों में दूसरे लोगों के हाथ। इवन की बीजेपी की तरफ भी लोग चले गए, उनको भी पैसे लेके वोट करा दिया और समाजवादी पार्टी के साथ बिके ही। और बड़े शर्म की बात है कि पचासी परसेंट मुसलमानों ने अखिलेश यादव को जिताने के लिए वोट दे दिया और जिता नहीं पाए। ये जब तक किसी दूसरे को जिताने और हराने के लिए करते रहेंगे।
यानी आप ये आरोप लगा रहे हैं कि आपके ही कुछ लोग हैं जो बीजेपी और समाजवादी से मिल गए थे।
बिल्कुल बिल्कुल मिल गए थे। जो जिनको कहा जाता है, हमारे सदर साहब भी जिनको दरी बिछाने वाले कहते हैं, वो लोग अभी भी जो है उन्हीं को अपना रहनुमा मान रहे हैं। और ये आने वाला वक्त इनके लिए बहुत बुरा होगा, इनको संभलना होगा और चौबीस में नहीं संभलेंगे तो फिर ये बहुत बुरे हालात हो जाएंगे।
नहीं, दर्द आपके अंदर बहुत कुछ दिखाई दे रहा है, बातों से लग रहा है कि कुछ आपके साथ छलावा हुआ है।
नहीं, दर्द है ही है, बिल्कुल दर्द है। और छलावा हुआ है क्या पूरे उत्तर प्रदेश में हुआ, सुल्तानपुर में भी हुआ है। और ये छलावा अगर नहीं रुकेगा तो फिर नुकसान तो है ही है। जो मुल्क के हालात हैं, देश के हालात जो हैं वो हैं, देख रहे हैं आप कि गल, वो मुंसिफ भी वही होगा, कातिल भी वही होगा, मेरे हक में क्या फैसला करेगा वो।
अच्छा, लोग बता रहे हैं संगठन काम नहीं कर रहा था, ऐसा लोग बता रहे हैं, इस पर आप क्या कहेंगे?
नहीं, संगठन जिस तरह से काम करना चाहिए था उस तरह से नहीं कर रहा था, ये तो सही है। संगठन में कमियां थी हैं। और हमारा सबसे, मैं अपने सूबाई सदर को भी कहना चाहूँगा कि सबसे पहले तो हम ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की पार्टी की क़यादत कर रहे हैं, तो पहले हमें आपस में इत्तेहाद पैदा हो, सब लोग जुट के किसी चीज़ को चाहेंगे तो होगा। अगर इस तरह से ग्रुपबाजी चलती रहेगी तो आने वाला दिन और भी बुरा होगा मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के लिए। ये सच्चाई है, इसको कहने में कोई गुरेज नहीं है।
अच्छा अच्छा, लोग ये कहते हैं कि ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन मुस्लिम क़यादत को मजबूत करना चाहती है, आपको लग रहा है?
नहीं, बिल्कुल क़यादत को मजबूत करना चाहती है, अपना कायद तो हमने चुन ही लिया है, ऐसा नहीं है। लेकिन अब यह है कि हमें उसके लिए एकजुट होना पड़ेगा ना, एकजुट हो के सब लोग साथ आके तब मजबूती से काम करेंगे तब।
तो आप मानते हैं संगठन एकजुट नहीं है?
कहीं ना कहीं कमी तो है ही है, उससे कहने में गुरेज नहीं है कि जो ग्रुपबाजी है वो ख़त्म नहीं हो रही है। दो साल हो गया मुझे आए हुए और जब से आया हूँ मैं एक दिन ठहरा नहीं हूँ, मैं पार्टी के लिए काम करता रहा और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि सुल्तानपुर में ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को मैंने जिंदा कर दिया। इस तरह से चुनाव लड़ा, लेकिन जिस हिसाब से रिस्पांस आना चाहिए था नहीं आया।
आप इस तरीके से ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पे आरोप लगा रहे हैं, निकाल दिए गए तो क्या करेंगे?
कोई बात नहीं है, निकाल दिए गए तो क्या है, उससे इल्ज़ाम थोड़ी लगा रहे हैं, मैं तो सच्चाई बयान कर रहा हूं। और सच्चाई अगर किसी को खरती है तो कोई उसमें दिक्कत नहीं है, कोई तनख्वाह नहीं मिल रही है, जो कुछ कर रहे हैं अपनी तरफ से किए, दमदारी से चुनाव लड़े, पचासों लाख रुपए मैंने खर्च किया पार्टी के लिए और उसका कोई वो नहीं है। हमको निकाल देने से कोई किसी का फ्यूचर थोड़ी लिख दे।
तो आप नाराज किससे हैं, राष्ट्रीय राष्ट्रीय लेवल या प्रदेश लेवल?
किसी से नाराज नहीं होता, नहीं नाराज किसी से नहीं, नाराज मैं अपने आप से हूं। नाराज किससे होऊंगा, मैं खुद से नाराज हूं, क्योंकि मैं ये समझ रहा हूं कि कहीं कमी रह गई, हमने उस कमी को नहीं पूरा कर सका मैं, हैं। चूँकि देखिए कार्यकर्ता चुनाव लड़ता है, कोई प्रत्याशी चुनाव नहीं लड़ता, उसमें कहीं ना कहीं कमियां रह गई और उस कमी को दूर होगी अगर इंशाअल्लाह तो 24 में रिजल्ट बेहतर आएगा, और नहीं अगर आएंगी तो फिर देख ही रहे हैं आप जो हालात,
तो क्या लोकसभा चुनाव आप लड़ने के लिए तैयार है क्या?
देखेंगे कोशिश, सब वो तो हालात बताएगा कि क्या है, कैसे बनता है।
नगर पालिका के चुनाव किस तरीके से?
नगर पालिका के चुनाव दमदारी से लड़ेंगे, पार्टी जिसको भी अथराइज करेगी उसके साथ पूरी मेहनत से लगेंगे और जिले में संगठन को और मजबूत करने के लिए उस पर काम किया जाएगा पांचों विधानसभा।
सबसे ज़्यादा मजबूत सुल्तानपुर ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का सबसे पहले अगर पैर कहीं पर पड़ा है तो वो सुल्तानपुर की धरती है, ऐसा माना जाता है, क्योंकि यहाँ पर बंधुआ हसनपुर है, यहाँ के लोग झोरम झार जुड़े थे, तो यहाँ की सीट ना निकल पाना सबसे बड़ी कमी किसमें आप देख रहे हैं?
नहीं, ऐसा नहीं है, 188 हमारा ज़्यादा मजबूत था क्योंकि हमने काम ज़्यादा किया था चुनाव के टाइम में। छः महीने से जब चुनाव लड़ने का प्रोग्राम बना तो हम उस पर तैयारी मैंने मेहनत से की, बूथ कमेटियां और ग्राम सभा अध्यक्षों के अपॉइंटमेंट किया, वो सब चीज़ें ठीक रही। वहाँ पे भी संगठन था, लेकिन चूंकि प्रत्याशी वहाँ एक्टिव नहीं था और लास्ट में डिसाइड हुआ, इसलिए इसकी वजह ये रही कि वहाँ पर उस हिसाब से रिजल्ट नहीं आ पाया। जब 188 में ये बात हो गई तो फिर वहाँ आने का कोई मतलब नहीं था, क्योंकि यहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा मेहनत मैंने की थी, दिन रात चौबीसों घंटे मैंने लग।
अच्छा, उस दिन गांधी भवन में आपसे मुलाकात हुई और ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के राष्ट्रीय अध्यक्ष asaduddin owaisi ने आ, लोगों को संबोधित किया। उन्होंने कहा हार जीत तो होती रहती है, इज्जत और जिल्लत अल्लाह के हाथ में है, बहुत कुछ उन्होंने मंच से कहा था। तो इसको सुनकर आप आ, क्या संदेश देना चाहते हैं? क्या लगता है कि अभी फिर से दोबारा वही 2022 वाला मोड़ जो है मुसलमानों के अंदर बनेगा?
नहीं, वो बात तो नहीं आएगी। ये सही है कि हमारे कौमी सदर ने हम लोगों की हौसला अफजाई की है और इसीलिए गए भी थे, उन्होंने हमको हौसला दिया है और इंशाअल्लाह उनके हौसले के तहत ही हम काम कर रहे हैं। और वो उनको कायद अपना माना है तो asaduddin owaisi साहब से मतलब है, वो जिस चीज़ को कहते हैं वो हमारे लिए बिल्कुल आ, सब कुछ होती है, उस पर हमें अमल करना है। और इंशाअल्लाह कहीं घबराने की उन्होंने हौसला दिया, कहीं घबराने की ज़रूरत नहीं है। इंशाअल्लाह पूरी दमदारी से हम 24
अच्छा, एक चीज़ और है अकरम साहब की, समाजवादी हो, बीएसपी हो या कांग्रेस हो, राष्ट्रीय नेतृत्व तक बात नहीं पहुंच पाती है, बीच में दबरा, क्या इसमें भी इस तरह पाया जा रहा है क्या?
हो सकता है, हमें तो राष्ट्रीय नेतृत्व की बात है और बिल्कुल
नहीं, कोई ऐसी बात हो जो आप सदर साहब को बताना चाहते हो और ना पहुंचती हो,
नहीं, ये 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 सही है कि वो बात नहीं पहुंच पाती है, और चूंकि डायरेक्ट कांटेक्ट में हम लोगों के रहते नहीं हैं, इसलिए जो है वो बात बीच में ही दब जाती है, ऊपर तक नहीं पहुंचती। और ऊपर तक पहुंचना चाहिए, ऊपर तक नहीं पहुंचेगी तो उसका नुकसान होगा, क्योंकि संगठन की जहां तक बात है या प्रत्याशी की बात है, जैसे हम लोग ही चुनाव लड़े और उसके बाद गए मीटिंग में, असद साहब ने कह दिया उतना हो गई, लेकिन मेरा अपना मानना था कि जितने प्रत्याशी हैं सब लोग अपनी पूरी ताकत लगाए, दमदारी से लड़े, उसके बाद सारे प्रत्याशियों की एक मीटिंग बुलानी चाहिए थी, अलग से उनकी हौसला अफजाई करनी चाहिए थी और ये कहना चाहिए था कि नहीं हौसला मत हारो, जो असद साहब कह रहे हैं उसको मीटिंग में कहना चाहिए था और हमारा भी दर्द सुनना चाहिए था। एक एक प्रत्याशी से वो पूछते कि कहाँ कमी रह गई, क्या चीज़ होनी चाहिए थी, और उसको हम आगे सुधारते। तब ऐसा कुछ नहीं हुआ हमारे साथ, क्या किसी के साथ नहीं हुआ।
ऐसा कुछ नहीं हुआ?
मेरी अपनी पर्सनल राय यही है कि ऐसा होना चाहिए था और करीब करीब सारे प्रत्याशियों का ये हुआ, और उसका ना होने की वजह यह है कि देखिए फिर दूसरी जगह लोग बैक होने लगे।
अच्छा, खुले मंच से आप क्या कहना चाहेंगे? अगर आपके अंदर कुछ दर्द है और सुनाना चाहें तो क्या सुनाएंगे? क्योंकि लोग देखते हैं, यहाँ तक कि असद साहब भी देखते हैं,
नहीं, मैं तो कह रहा हूं ना कि आप लोगों के थ्रू जो है ये चीज़ है असद साहब तक पहुंचनी चाहिए कि भाई हम लोगों का भी तो दर्द सुना जाए। हमने मजलिस के लिए जो है चुनाव लड़ा, मजलिस को बढ़ाया, हर चीज़ मजलिस के लिए किया, 2 साल से मेहनत करते रहे और उसके बाद चुनाव लड़े, हम हार गए घर, कोई खैरियत पूछने के लिए तैयार नहीं है। अब बैठे हुए हैं घर में, रमज़ान में इबादत कर रहे हैं, कुरान पाक तिलावत कर रहे हैं बस। अब उसके बाद पहले तक कोई किसी ने पूछा नहीं, खाली ये कह दिया जाए। वहां भी गए हम मीटिंग में, असद साहब ने कहा, उसके बाद हम अपना दर्द कहाँ बयां कर पाए, कोई नहीं।
मंच पे बुलाना चाहिए था।
मंच पे बुलाना चाहिए था, अलग से एक प्रत्याशियों की मीटिंग करनी चाहिए थी कि आए और सारी हमको भी तो अपनी बात रखने का मौका दिया जाए कि हम करें, आगे की तैयारी कैसे होगी। अगर उसी पे हमको लावारिस छोड़ दिया जाएगा तो हम क्या करेंगे।
तो हमारे साथ mirza akram baig साहब मौजूद थे और काफ़ी दर्द बयां कर रहे थे, और लेकिन ये दर्द नहीं है, ये एक संदेश है, क्योंकि समझने की ज़रूरत है। किसी पर सवाल तो नहीं उठा रहे हैं, ना किसी का नाम लिया है, बंद लफ्जों में कुछ बताना चाहते हैं। लेकिन अगर ये कोई कहे कि आरोप लगा रहे हैं, इस वीडियो में सरासर ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन या पार्टी के नेताओं पर कोई आरोप लगाया गया है, ऐसा तो आरोप नहीं मालूम चल रहा, लेकिन एक संदेश है जो आपको भी सुनना चाहिए और इस वीडियो को शेयर करना चाहिए, सदर सदर साहब तक पहुंचे, यानी ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के राष्ट्रीय अध्यक्ष asaduddin owaisi तक बात पहुंचनी चाहिए। कैसी लगी आपको हमारी वीडियो कमेंट्स में ज़रूर बताएं और ख़ास अपने दोस्तों को साझा करें, और अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी बजाना न भूलें। धन्यवाद।